hello friends, आज हम बनाएंगे स्वीट कॉर्न। और स्वीट कॉर्न बनाने से पहले मैं अपनी YouTube channel C G vlogger Pooja में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने लिया हुआ है एक पैकेट स्वीट कॉर्न। ये फ्रीजर में रखे रहते हैं इसे और आपको किसी भी शॉप में अवेलेबल हो जाएगा। किसी भी जो किराने शॉप होती है ना, उसमें आपको मिल जाएगी। ये देखिए फ्रीजर में रखा है इसलिए ये जम गए हैं। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगी, हल्का कुनकुना पानी या फिर आप ठंडे पानी में ही थोड़ी देर के लिए जितना आपको स्वीट कॉर्न बनानी है उसे डुबा के रख दीजिए। ये देखिए मैंने रखा हुआ है थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट दस मिनट। और ये मैं अब इसे बाहर निकालूंगी, सोक कर लूँगी। और सबसे ज़्यादा टेस्टी ये लगता है अमूल बटर के साथ। आप ऑयल के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन मैं बटर के साथ बना रही हूँ। कढ़ाई गर्म करो, थोड़ी सी मैंने बटर डाली। टेस्ट के लिए आप अकॉर्डिंग टू आप और कुछ भी डाल सकते हैं, ऑयल डाल सकते हैं, पर मैं बटर डाल रही हूँ। और मैंने इसमें स्वीट कॉर्न जो निकाले थे ये मैंने डाल दिए अपने क्वांटिटी के हिसाब से। आपको जितना पसंद उतना डाल लीजिए। आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी डिश है। आप इधर उधर खाने की बजाय ये स्वीट कॉर्न खाइए। और मैंने इसमें फ्लेवर लाने के लिए थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डाली हुई है। और अब इसे मैं अच्छे से क्या करूँगी, आ, चला लूँगी कि ये बटर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। और अच्छे से चलाते रहूँगी। इससे क्या होगा, काली मिर्च का फ्लेवर भी उस स्वीट कॉर्न पे लगे। मतलब स्वीट कॉर्न कॉर्न जो है ना थोड़ी मीठी और काली मिर्च थोड़ी तीखी, इस तरह की फ्लेवर आती है ना। आप एक बार बना के और खा के देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी लगती है। अब मैं इसे अच्छे से चलाऊँगी और इसके बाद आपको डालना है, आप क्या डालेंगे इसमें हल्की हल्की जो मसाले होती है ना, थोड़ा सा सेंधा नमक और या फिर आप सादा नमक भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें मैंने इसमें थोड़ी सी सेंधा नमक डाली हुई है। और अब मैं डालूँगी इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा बस चुटकी भर का। अब उसे और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सादा नमक डाल देती हूँ। थोड़ा सा मैंने सेंधा नमक डाला हुआ है और ये थोड़ा सा मैं सादा नमक डाल रही हूँ यहाँ पे। इसके बाद मैं डालूँगी आधी नींबू। नींबू भी क्या ना खट्टा मीठा आ, का फ्लेवर जो टेक्सचर है ना उसमें बहुत उभर के आता है। ये देखिए मैंने नींबू डाल दिया। अब इसको अच्छे से मैं आ, मिक्स करते रहूँगी तब कि जब तक कि उसके नींबू का पानी क्या हो सूख ना जाए, मतलब ये अच्छे से उस पर लग जाए। ये अच्छे से चलाते रहूँगी और ये बिल्कुल बटर के साथ बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और लास्ट में मैं इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाल दूँगी। चाट मसाला डालने से आपका टेस्ट जो है ना और बढ़ जाएगा।
बिल्कुल आपको हर चीज़ चुटकियों में डालनी है। इसका जो फ्लेवर आएगा ना, बिल्कुल मॉल जैसी स्वीट, मॉल में जैसी स्वीट कॉर्न बनती है ना, बिल्कुल गरम-गरम बना के देते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आपको लगेगा। ये मैंने चाट मसाला ऐड कर दिया और ये देखिए हेल्दी और टेस्टी रेसिपी आपको बिल्कुल आपके सामने है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आपको क्या करना है, लाइक, शेयर और कमेंट करें।